स्वागत है आपका हमारे इस खास शो Sehat Ki Baat Shagufta के साथ में। आज हम बात करेंगे dengue के बारे में, जिससे भारत में हर साल हजारों लोग dengue के शिकार होते हैं और सैकड़ों लोगों को इस बीमारी के कारण अपनी जान गंवानी पड़ती है। साल दो हज़ार इक्कीस में dengue के कारण तीन सौ छियालीस लोगों की मौत हो गई थी। वहीं साल दो हज़ार बाईस में इसके कारण तीन सौ तीन मौतें हुई थी। इस साल के आंकड़ों पर नजर डालें तो भारत में dengue से मौत का आंकड़ा सौ पार हो गया है। सबसे ज्यादा मौतें केरल में हुई हैं। इसके बाद दूसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश में पंद्रह मौतें dengue से हो चुकी हैं। dengue बुखार एडिज मच्छरों के काटने की वजह से होता है। denguevirus युक्त मच्छर जब किसी मनुष्य को काट लेता है तो मच्छर में उपस्थित denguevirus व्यक्ति के शरीर में पहुंच जाता है और वह व्यक्ति dengue से संक्रमित हो जाता है तथा अगले कुछ दिनों में उसमें dengue बीमारी के लक्षण प्रकट हो सकते हैं। dengue बुखार के लक्षण जो आमतौर पर संक्रमण के चार से छह दिन बाद शुरू होते हैं और दस दिनों तक रहते हैं। इसमें ब्लड प्रेशर का सामान्य से बहुत कम हो जाना, खून में प्लेटलेट्स की संख्या बहुत कम होना, अचानक ठंड व कपकपी के साथ तेज बुखार आना, मिचली उल्टी जैसा महसूस होना और शरीर पर लाल गुलाबी चकत्ते आ जाना, साथ ही भूख न लगना, मुंह का स्वाद या पेट खराब हो जाना और नींद में कमी महसूस होना शामिल है। लक्षण बड़े पैमाने पर रक्तस्राव, सदमा और मृत्यु में बदल सकते हैं। इसे डी एस एस यानी dengue शॉक सिंड्रोम कहा जाता है। dengue बुखार दिन में काटने वाले दो प्रकार के मच्छरों से फैलता है। ये मच्छर एडिज इजिप्टी तथा एडिज एल्बोपिक्टस के नाम से जाने जाते हैं। dengue बुखार को आमतौर पर हड्डी तोड़ बुखार के रूप में भी जाना जाता है। ये एक फ्लू जैसी बीमारी है जो denguevirus के कारण होती है। जब संक्रमित मच्छर किसी अन्य व्यक्ति को काटता है तो वायरस उस व्यक्ति के रक्त प्रवाह में प्रवेश कर जाता है और संक्रमण का कारण बनता है। अगर आप dengue बुखार की चपेट में आ गए हैं तो जितना हो सके उतना आराम करें और शरीर में पानी की कमी न होने दें। घर के आसपास भी कहीं जल जमाव न होने दें। बुखार बढ़ने पर कुछ घंटों में पैरासीटामोल लेकर बुखार पर नियंत्रित रखें। प्लेटलेट्स की जांच कराते रहें। किसी भी स्थिति में डिस्प्रिन या एस्प्रिन जैसी दवाई बिल्कुल न लें। dengue की कोई विशेष दवा या इलाज नहीं होता है। dengue बुखार के अधिकांश मामलों का इलाज घर पर दर्द की दवा से किया जा सकता है। dengue बुखार में पपीते का पत्ता, बकरी का दूध, गिलोय आदि का सेवन करना फायदेमंद होता है। लेकिन अगर आपको लगता है कि तबीयत ज़्यादा बिगड़ रही है और आपकी मांसपेशियां यानी मसल्स कम हो रही हैं, मुंह होठों पर छाले पड़ने के साथ ही ठंडी लग रही है, बॉडी पर रैशेस पड़ रहा हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। यदि आपको dengue बुखार से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो आप दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। हम अपने एक्सपर्ट डॉक्टर्स के द्वारा आपके सवालों का जवाब देंगे। सेहत के अगले episode में हम हाजिर होंगे एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बने रहिए HindNewsdotlive के साथ। शुक्रिया।